नमस्कार मित्रो भार्दी गवनिंद नमारेश चल्लेल में आपका दोस्तों आज पुनाव में आपके समख्ष एक सूक्स में कतार पूंगा। यहां भगवान श्री राम चर्ण जी से संबंदित है कि और गोस्वामी तुलसीदाज जी से कि सर्व परतम सभी के मन में यह शंका आती है उपन होती है कि सर्व परतम राम चरित मानस का सुरोता कौन है। तो इसके विशय में खुद गोस्वामी जी ने रामचरित मानस में इसका संपून वर्णन किया है कि सर्व प्रतम सुरोता कौन है रामचरित मानस का जैसा कि हम सब यही जानते हैं कि भागवान शिव ने प्रतम बार मा पारवती को यह कथा सुनाई भगवान शिराम चंद्र जी के अनन्य भक्तों में से एक है भोले नात अब आप सोच रहोंगे कि भोले नात कैसे राम जी के भक्त हुए तो आप सभी यह जानते होंगे जब वो ध्यान में बैठते हैं तो केवल राम का नाम ही वह चारण करते हैं अपने मन में भगवान शिर चौपाई रामचरित मानस की चौपाई नंबर 112 और 113 से लेकर 14 तक में यह वर्णन कर दिया है कि साथ कल्प पहले साथ कल्प पहले स्री लोमश रिशी द्वारा यह कथा काद मुशंडी जी को उन्होंने सुनाई तो अर्थात क्योंकि कल्प अनेक हैं तो उसी प्रकार से साथ कल्प पहले सरपर्थम यह काद मुशंडी जी ने रामचरित मानस का सर्वन किया था तो इसका आर्थ यही निकलता है कि सरपर्थम स्रोता जो है वह काद मुशंडी जी थे लेकिन यहाँ पे एक प्रश्न और उठता है कि भगवान शिव ने भी तो रामचरित मानस का सर नहीं के करपा से आए गो, सवामी जी को प्रेंडना मिली राम स्वी प्रत्राम की का प्रॉप से उनने प्रत्म श्लोक में। ही गोस्वामी जी को प्राप्त हुआ तभी उन्होंने महाकाव्य राम्चरित मानस की उन्होंने रचना कर डाली और उसी से आज हम तक यह रचना पहुंची है और उसी का यह परिणाम है कि जहाँ जहाँ रामयन का पाठ होता है वहाँ वहाँ अवश्य भगवान श्री राम अवश्य पदारते हैं और साती सात हनवानी महाराज वहाँ पे अवश्य रहते हैं भगवान श्री राम के गुणों का सरवन करने के लिए तो ऐसी लीला है तो चर्चा हमारी इस पे थी कि सरपर्थम सुरोता कौन है तो गोस्वामी जी ने खुद ही इसके विशे में बता दिया कि सरपर्थम सुरोता जो है काख भुशुंडी जी है और काग भुशुंडी जी द्वारा ही नीलांचल परवत पर भगवान शिव ने यह कथा स्रवन की थी हंस रूप में वहाँ बैठे थे जब गरुड जी को काग भुशुंडी जी यह कथा सुना रहे थे तो हंस रूप में जब वहाँ विराजमान हुए बोले नात उन्होंने कथा का स्रवन वहीं पे किया तो सरपर्थम पहले स्रूटा ना गरुड जी हुए ना भगवान शिव हुए और ना पारवती जी हुई सबसे पहले स्रूटा थे काग भुशुंडी जी जिनको लोमश रिसी द्वारा साथ कल्प पहले ही इस कथा का स्रवन उन्होंने कर लिया था यही सुंदर चर्चाएं होती हैं भगवान की प्रत्ये के दिन हमें भगवान का चिंतन करना चाहिए और आशा करता हूं कि इन कथाओं से कुछ न कुछ शीक आप ले रहे होंगा वश्यू दोस्तों आज के लिए बस इतना ही पुना आपके समक्ष एक शुक्ष्न कथा ले